नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल पे। देखिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि भी आज इसको लेके सुनवाई थी, नीट पीजी को लेके सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई थी, ठीक है, और इसका जो फाइनल फैसला है वो भी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो इसमें क्या यहाँ पे रहा, क्या कुछ बताया गया, वो चीज़ यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। फाइनल फैसला है वो क्या रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इन्होंने जो बताया वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मतलब अगर हम बात करें तो ये लगभग 25-30 मिनट के आसपास है वो सुनवाई चली है 17 नंबर केस की। The registration for NEET PG 2022 was close on 25 March as many two lakh छः हज़ार doctors have registered for exam. What must be borne in mind by the court is that there is a large body of student on the other hand and need of patient care cannot be ignored. ठीक है, तो यहाँ पे इनका फाइनल डिसीजन क्या है वो यहाँ पे आप इनको देख सकते हो क्या क्या यहाँ पे बोला गया। ओवर टू लाख छः हज़ार डॉक्टर्स have registered and they will be put the prejudice if the exam is further postponed. ठीक है, ऑर्डर है postponing will create chaos and uncertainty. Order postpone will create deficiency of doctor in hospitals. Breaking जो फाइनल इनका जो फैसला आया है वो क्या है वो देखिए, वो है कि breaking Supreme Court dismiss plea to postpone NEET PG 2022 schedule for May 21, saying postponement will create chaos and uncertainty and will impact patient care and will। तो देखिए इन्होंने साफ तौर पे मना कर दिया, 20-25 मिनट तक सुनवाई चली और इन्होंने जो पिटीशन थी उसको यहाँ पे डिसमिस कर दिया है। जो आपकी 21 तारीख को जो एग्ज़ाम होने वाला अपने निर्धारित समय पे ही होगा, ठीक है। इन्होंने ये बोल दिया कि भी अगर हम पोस्टपोन करते हैं तो यहाँ पे अराजकता फैलेगी और एक अनिश्चितता है वो यहाँ पे स्टूडेंट के बीच में पैदा होगी, जो दो लाख छः हज़ार स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनके मतलब वो लगभग चाहते हैं कि भी एग्ज़ाम पोस्टपोन ना हो, ये चीज़ है, ये सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बोली है। तो अब अगर हम बात करें तो कोई भी चांस नहीं है, एक परसेंट भी चांस नहीं है कि भी आपका एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन्ड हो सकता है, क्योंकि जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो तो
कोई डाउट हो या कोई कंसेप्ट ना समझ में आए, बोर्ड हो या जेईई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो, उसका सॉल्यूशन है फिलो ऐप। अपने डाउट को किसी भी टाइम क्लियर करें in these three easy step. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें। अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें। अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट कर लें और फिलो आपको 60 सेकंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा। So guys it's simple, have any question then ask Filo.
कोई भी प्रीमियम कोर्स खरीदते हैं और उसमें हमारा कोड यूज़ करते हैं तो आपको 10% की छूट यहाँ पे मिलेगी। तो जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
पहले से ही इस पर कोई भी संज्ञान वो नहीं ले रहे थे। अगर अब कुछ ले सकते हैं तो मतलब उनके हाथ में है कुछ भी जो भी है, अगर पोस्टपोन करना चाहते हैं तो हेल्थ मिनिस्टर ही करेगा, अगर वो क्रेडिट लेना चाहते हैं, ठीक है।
मतलब अगर उनका ये प्लान है कि भी क्रेडिट उनको ही लेना है तो फिर वो पोस्टपोन कर सकते हैं। बाकी आपका एग्ज़ाम है वो 21 मई को ही होने के पूरे मतलब 100% चांस अभी यही है कि भी आपका 21 मई को ही एग्ज़ाम होगा, तो अपनी तैयारी है वो अभी से आप स्टार्ट कर सकते हैं।